बुद्ध जेन्ति को पावन अवसर मा यद सभामा उपस्तेत यहां हरू सबै लाई संपूर्ण नेपालबासी हरूलाई रविश्वका सबै स्रधालू जनलाई लुंबिनी को पवित्र भूमिबाट बुद्ध पुर्णिमा को धेरे धेरे शुपकामना मुझे पहले भी वैशाग पुर्णिमा के दिन बगवान बुद्ध से जुड़े दिव्य स्थलों पर उनसे जुड़े आयोजनों में जाने का अउसर मिलता रहा है और आज भारत के मित्र नेपाल में भगवान बुद्ध की पवित्र जन्मसली लुम्मिनी आने का ये सवभाग मिला है कुछ देर पहले माया देवी मंदिर में दर्शन का जो आउसर मुझे मिला वो भी मेरे लिए अव विश्मन निया थे वो जगह जहां स्वयम भगवान बुद्ध ने जन्म लिया हो वहां की उर्जा वहां की चेतना ये अलग ही एहसास है मुझे देखकर भी खुशी हुई कि स्थान के लिए 2014 में मैंने महा बहुदी व्रुक्ष की जो सैपलिंग भेट की थी वो अब विक्सित होकर एक व्रुक्ष बन रहा है साथियों चाहे पशुपतिनाज जी हो मुक्तिधाम मुक्तिनाज जी हो चाहे जनकपुर धाम हो या फिर लुम्बिनी में जब जब नेपाल आता है नेपाल अपने आध्यात्मिक आशिरवात से मुझे कृतार्थ करता है साथियों जनकपुर में मैंने कहा था कि नेपाल के बिना हमारे राम भी अधूरे है मुझे पता है कि आज जब भारत में भगवान स्री राम का भव्य मंदिर बन रहा है तो नेपाल के लोग भी उतना ही खुशी महसूस कर रहे है साथियों नेपाल यानि दुनिया के सबसे उंचे परबत सागर माथा का देश नेपाल यानि दुनिया के अनेग पवित्र तिर्थों मंदिरों और मठों का देश नेपाल यानि दुनिया की प्राचिन सभ्यता संस्कृति को सहच कर रखने वाला देश नेपाल आउदा मलाइक कुने राजनितिक ब्रह्मन भन्दा अलग अउटा छुटे आज्धात्मिक अनुभूति हुँच भारत और भारत के लोगों ने हजारों सालों से नेपाल को इसी दृष्टी और आस्था के साथ देखा है मुझे विश्वास है अभी कुछ समय पहले जब शेर बहादूर देवबाजी स्रीबनती आरजू देवबाजी भारत गए थे और जैसा अभी देवबाजी ने वरनन किया बनारस का काशी विश्वना धाम की यात्रा की थी तो उन्हें भी ऐसी ही अनुभूती भारत के लिए भी होना बहुत स्वाभाविक है साथियों ये सांजी विरासत ये सांजी संस्कृति ये सांजी आस्ता और ये सांजा प्रेम यही हमारी सबसे बड़ी पूंजी है और ये पूंजी जितनी सम्रत होगी हम उतने ही प्रभावी डंग से साथ मिलकर दुनिया तक भगवान बुद्ध का संदेश पहुंचा सकते हैं दुनिया को दिशा देशकते हैं आज जिस तरह की वैश्विक परिसित्या बन रही हैं उसमें भारत और नेपाल की निरंतर मजबुती होती मित्रता हमारी गनिश्टता संपूर्ण मानवता के हित का काम करेगी और इसमें भगवान बुद्ध के प्रती हम दोनों ही देशों की आस्ता उनके प्रती असीम स्रद्धा हमें एक सुत्र में जोडती है एक परिवार का सदस्य बनाती है भावी और बहनों बुद्ध मानवता के सामोहिक बोद का अवतर है बुद्ध बोद भी है और बुद्ध शोद भी है बुद्ध विचार भी है और बुद्ध संसकार भी है बुद्ध इसलिए विशेस हैं कि उन्होंने केवल उपदेश नहीं दिये बलकि उन्होंने मानवता को ग्यान की अनुभूती करवाई उन्होंने महान भैववसारी राच्य और चरम सुक्स विधाओं को त्यागने का साहस किया निच्चित रुप से उनका जन्दम किसी साधारन बालक के रूप में नहीं हुआ था लेकिन उन्होंने हमें ये एहसास करवाया कि प्राप्ति से भी ज्यादा महत्वा त्याग का होता है त्याग से ही प्राप्ति पुन्ण होती है इसलिए वो जंगलों में विचरे उन्होंने तब किया शोद किया उस आत्मसोद के बाद जब वो ग्यान के सिखर तक पहुँचे तो भी उन्होंने किसी चमतकार से लोगों को का कल्यार करने का दावा कभी नहीं किया बलकि भगवान बुद्धर ने हमें वो रास्ता बताया जो उन्होंने खुद जीया था उन्होंने हमें मंत्र दिया था अप्प दीपो भव भिक्खवे अप्प दीपो भव भिक्खवे परिक्ष भिक्षवो ग्राहम मदबचो नतू गौरवाद अर्थात अप्पना दीपक स्वयम बनो मेरे बचनों को भी मेरे प्रति आदर के कारण ग्रहन मत करो बल्कि उनका परिक्षण करके उन्हें आत्म साथ करो ताथियों भगवान बुद्ध से जुड़ा एक और विशय है जिसका मैं आज जरूर जिक्र करना चाहता हूँ वैशाक प्रणिवा का दिन लुमिनी में सिधार्थ के रुप में बुद्ध का जन्म हुआ इसी दिन बहुद गया मैं वो बहुद प्राप्त करके भगवान बुद्ध बने और इसी दिन कुशी नगर में उनका महा परिनिर्वान हुआ एक ही ती थी एक ही वैशाक पुर्णिवा पर भगवान बुद्ध की जीवन ग्यात्रा के ये पड़ाव केवल संयोग मात्र नहीं था इसमें बुद्धत्व का वो दार्षनिक संदेश भी है जिसमें जीवन ग्यान और निर्वान तीनों एक साथ है तीनों एक साथ जुड़े हैं यही मानिविये जीवन की पुर्णता है और संबता है इसी लिए भगवान बुद्धने पुर्णिमा की इस प्रवित्र तीसी को चुना होगा जब हम मानिविये जीवन को इस पुर्णता में देखने लगते हैं तो विभाजन और भेदभाव के लिए कोई जगह नहीं बचती तब हम खुद ही वसुधायव कुटुम गम की उस भावणा को जीने लगते हैं जो सरवे भवन्तु सुगिन से लेकर भवतु सब्वमंगलम के बुद्ध उपदेश तक जलगती हैं इसलिए भवल गौलिक सीमाओं से उपर उठकर बुद्ध हर किसी के हैं हर किसी के लिए हैं साथियों भगवान बुद्ध के साथ मेरा एक और समन्द भी है जिसमें अद्वूत संयोग भी है और जो बहुत सूखद भी है जिस स्थान पर मेरा जन्म हुआ गुजरात का वड़नगर वहां सदियों पहले बौद्ध सिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र था आज भी वहां प्राचीन आउशेस निकल रहे हैं जिनके समरक्षन का काम जारी है और हम तो जानते हैं हिंदुस्तान में कई नगर ऐसे हैं कई शहर का इस्थान ऐसे हैं जिसको लोग बड़े गर्व के साथ उस राज्य के कांशी के रुप में जानते हैं भारत की विशेस्ता रही है और इसलिए कांशी के समीप सारनाथ में मेरी आत्मियता आप भी जानते हैं भारत में सारनाथ बोध गया और कुशी नगर से लेकर नेपाल में लुबमिनी तक ये पवितर सान हमारी सांजी विरासत और सांजे मुल्यों का प्रतीख है हमें इस विरासत को साथ मिलकर विक्षित करना है और आगे सम्रिद्ध भी करना है अभी हम दोनों देशों के प्रदान मंत्रियों ने यहां इंडिया इंटरनेस्टल सेंटर पर बुद्धिस कल्चर और हरिटेज का स्लान्याद भी किया है इसका निर्मान इंटरनेस्टल बुद्धिस कॉन्पृटेशन आफ इंडिया द्वारा किया जाएगा हमारे सहयोग के इस दसकों पुनाने सपने को साकार करने में प्रधान मंत्री देवबाजी ने उनका अहम योगदान है नुम्बिनी डेवलप्मेंट ट्रस के अध्यक्षिय रूप में उन्होंने इंटरनेस्टल बुद्धिस कन्फेंडरेशन को इसके लिए जमीन देने का निर्णे लिया था और अब इस प्रोजेक को पुरा करने में भी उनकी और से पुरा सयोग किया जा रहा है इसके लिए हम सभी रदेश से उनके आभारी है मुझे खुसी है कि नेपाल सरकार बुद्ध सरकीट और लुम्मिनी के विकास के सभी प्रयासों को सयोग दे रही है विकास की सभी संभावनाओं को भी साकार कर रही है नेपाल में लुम्मिनी मिज्यम का निर्माण भी दोनों देशों के साधा सयोग का उदारण है और आज हमने लुम्मिनी बुद्धिश उनिवर्सिटी में डॉक्टर बाबा साब अंबेर कर चैर फ़र बुद्धिश टडिश स्थापित करने का भी निर्ड़ा लिया साथियों भारत और नेपाल के अनेक तिर्थों ने सद्यों से सभ्यता संस्कृति और ज्यान की विशाल पनंप्रा को गती दी है आज भी इन तिर्थों में पुरी दुनिया से लाखों स्रद्दारू हर साल आते हैं हमें भविश में अपने इन प्रयासों को और गती देरी होगी हमारी सरकारों ने भरवा और सौनौली में इंतिग्रेटर चेक पोस्ट बनाने जैसे फैसले भी लिए है इसका कान भी शुरू हो गया ये इस पोस्ट बनने के बार बॉर्डर पर लोगों के आवा घमन के लिए सुभीदा बढ़ेगी भारत आने वाले इंटरनेशनल स्टूरिस जादा आसानी से नेपाल आ सकेंगे साथ ही इससे व्यापार और जरूरी चीजों के टांस्पोर्टेशन को भी गती मिलेगी भारत और नेपाल दोनों ही देशों के बीच मिलकर के काम करने के लिए ऐसी अपार संभावनाए है हमारे इन प्रयाशों का लाप दोनों देशों के नागरिकों को मिलेगा साथियों भारत और नेपाल बीच को संबन्द हिमालय जस्ते अटल छे रहिमालय जती के पुरानों छे हमें अपने इन स्वाभावित और नैसर्गी ग्रिस्तों को हिमालय जितने ही नई उचाई भी दे दी है खान पान गीत संगीत परवत योहार और रिती रिवाजों से लेकर पारिवारी संबन्दों तक जिन रिस्तों को हमने हजारों सालों तक जीया है अमुने साइंस टेक्नोलोजी और इंफ्रास्टेक्टर जैसे नए ख्षेत्रों से भी जोड़ना है मुझे संतोष है कि इस दिशा में भारत नेपाल के साथ कंदे से कंधा मिलाकर काम कर रहा है लुम्बिनी बुद्धिस्ट युनिवरसिटी काठमंडु युनिवरसिटी और त्रिभ्यवन युनिवरसिटी में भारत का सयोग और प्रयास इसके बड़े उदारन है मैं इस खेत्र में अपने आपसी सहयोग के विस्तार के लिए और भी कई बड़ी संभावनाएं देखता हूँ हम इन संभावनाओं को और भारत नेपाल के सपनों को साथ मिलकर साकार करेंगे हमारे सक्षम युवा सभलता के सिखर पर बढ़ते हुए पूरी दुनिया में बुद्ध की सिख्षाओं के संदेश वाहग बनेंगे साथियों भगवान बुद्ध का कथन है सुप्प बुद्धम प्रबज्जन्ति सदा गोतम सावका एसं दिवाच रतोच भावनाय रतो मनो अरफात जो हमेशा मैच्टरी भावना में सथ भावना में लगे रहते हैं गउतम के वे अनुवाई हमेशा जागरत रहते है यानि वही बुद्ध के वास्त्विक अन्याई है इसी भाव को लेकर आज हमें पूरी मानुता के लिए काम करना है इसी भाव को लेकर हमें समसार में मैत्री भाव को मजबूत करना है भारत रन नेपाल बिचको मित्र ताले यस मानविय संकल पलाई पुरागर यसे गरी मिलेर काम गरी हने कुरामा मलाई पुर्ण विश्वास्चर इसी भावना के साथ आप सभी को एक बार फिर से वैशाग पुर्णिमा की अनेक अनेक शुपकामनाए नमो बुद्धाया नमो बुद्धाया नमो बुद्धाया